ले दे के रात निकली। और ये कौन सी तारीख थी? दो तारीख की शाम को छः बजे की घटना शुरू होती है और रात निकलती है। अब तीन जनवरी आता है। By morning on third January the pump had the water level sufficiently under control. सुबह होते होते the pump had the water level sufficiently under control. Sufficiently यानी पर्याप्त रूप से, कंट्रोल माने नियंत्रण में। जो पंप था रात भर चलता रहा चलता रहा, बाकी पंप खराब हुए, पर एक इलेक्ट्रिकल पंप जो मिला उससे जो हमने पानी फेंका, परिणाम बड़ा अच्छा निकला कि अब स्थिति कंट्रोल में आ गई थी। अंदर का पानी काफ़ी कुछ बाहर हो चुका था। कैनवास से जो मैंने ब्लॉक किया था वो भी काम कर रहा था। जितना पानी अंदर आता था पंप उसको बाहर फेंकने में पर्याप्त था। और अब पंप को हम थोड़ा रेस्ट भी देने लगे। And to take two hours rest in rotation. अब उसे हम दो घंटे का रेस्ट भी देने लगे। रोटेशन, इन रोटेशन मतलब एक के बाद एक। और हम लोग भी ऐसी रोटेशन में आराम करने लगे। रेस्ट करना है ना आराम करना। तो इस प्रकार अब दो दो घंटे के रोटेशन में थोड़ा आराम होने लगा, इस क्योंकि स्थिति थोड़ी बेहतर हो गई थी, नियंत्रण में आ गई थी। दिन हो गया था, काफ़ी पानी निकल गया था, बाहर निकाल दिया गया था, सब लोग सुरक्षित थे। सुजाने को चोट लगी थी, लेकिन वह एक बहादुर बच्ची के तरफ व्यवहार करके अपने को उसने कंट्रोल में रखा था और अपने जवाब से तो सभी को सभी को उसने बड़ा प्रेरित कर दिया था। उसका ये जवाब कि मैंने इसलिए नहीं बताया कि आप सब लोगों की जान बचाने में लगे हुए हो, किसी को भी बहुत ज़्यादा प्रेरित करेगा। तो उसका ये प्रेरणाप्रद जवाब भी पिता के साथ था। We still had a tremendous leak somewhere below the water line. लेकिन इस सब के बावजूद भी we still had a leak. Leak होना मतलब कहीं से निकलना, पानी लीक हो रहा है, न्यूज़ लीक हो गई है, कहीं से निकल जाना। तो अभी भी मैंने देखा कि कहीं से पानी लीक होके अंदर आ रहा है, काफ़ी पानी। We still had we still had a tremendous leak, बहुत ज़्यादा लीकेज कहीं था, somewhere below the water line. And on checking I found that nearly all the boat's main rib frames were smashed down to the keel. Keel मतलब क्या होता है? जहाज का कील जिसे बोलते हैं, सबसे नीचे का हिस्सा। जहाज के कील मतलब सबसे नीचे का हिस्सा, कील, के डबल ई एल। तो जो हमारा जहाज था उसके जितने भी मेन रिब फ्रेम थे, जिसके आधार पे पूरा जहाज बनता है, उसको शेप देते हैं, वो रिब उसकी भी अपनी पसलियां होती है ना, पसली जैसा उसका भी ढांचा होता है।
तो जो ढांचा था वो काफ़ी कुछ टूट गया था और कील पर बह रहा था। Smash down to the keel. Smash करना मतलब टूट जाना, तोड़ देना। तो जब बहुत ज़्यादा लीक मैंने देखा तो मैंने पाया कि लीकेज कहाँ से हो रहा है। I found that nearly all the boat's main rib frames, मैंने देखा कि हमारे जहाज़ के जितने भी रिब फ्रेम हैं मेन वाले, वो टूट चुके हैं, smash down to the keel. In fact there was nothing holding up a whole section of starboard hull except a few cupboard partition. In fact there was nothing holding up a whole section of the starboard hull except a few cupboard partitions. सच्चाई तो ये थी कि उसका जो आ, फ्रेम टूट गया था, रिब का ढांचा, जहाज का जो ढांचा टूट गया था और जो कील में पड़ा था, तो सच्चाई तो ये थी कि अब जहाज में कुछ ऐसी चीज़ बची नहीं थी जिससे कि उसका जो आ, हल है वो टिका रहे। In fact there was nothing holding up, hold up मतलब पकड़ना, होल्ड मैंने पकड़ना। There was nothing holding up a whole section of starboard hull. पूरे हल को पकड़ने के लिए कुछ भी नहीं दिख रहा था। वो जो हल बचा हुआ था वो केवल इसलिए क्योंकि हल में जो कबर्ड बने थे, रैक बने हुए थे, वो रैक हल को पकड़े हुए थे। अंदर जो रैक जैसा बना हुआ था, कबर्ड बना हुआ था, पार्टीशन जो बने हुए थे, पार्टीशन बनते हैं, पार्टीशन आप जानते हैं ना, लकड़ी का पार्टीशन बनाना, तो ये पार्टीशन के खीलों से वो जो दीवार थी वो टिकी हुई थी बस। अदरवाइज दीवार के लिए जो असली जो फ्रेम होता है वो तो सब टूट के तहस नहस होके नीचे पड़ा हुआ था। So I repeat again that by morning third, the pumps had water level sufficiently under control for us and we could take 2 hours rotation rest, but we still had a tremendous leak. रात में तो सब काम हुआ, सुबह पानी कम हो गया, लेकिन फिर भी चिंता थी कि पानी फिर भी भरभरा के आ रहा था। और क्यों आ रहा था? क्योंकि उसका जो मेन फ्रेम था वो टूट चुका था, पड़ा हुआ था कील में, और जो उसका हल था, हल से लगी हुई दीवार के बल पर ही उसमें जो पार्टीशन था, उसमें जो कबर्ड थे, कैबिन बने थे, उस कैबिन के खीलों के बल पर ही सब टिके हुए थे। बस भगवान ही बचाए। I mean it's only God's grace, our luck that it was still intact. किसी तरह हमने 15 घंटे निकाले। We had survived for 15 hours since the wave hit. शाम के 6 बजे 2 तारीख को वेव हिट करती है। सुबह के 6 बजे स्थिति थोड़ी बेहतर होती है और सुबह के छः बजे यानी बारह घंटे हो गए, करीब नौ दस बजे तक हम लोग थे। We had survive for fifteen hours. अब करीब पंद्रह घंटे हो चुका था, यानी अब आगे की जो घटना है वो सुबह के तीन तारीख की सुबह के नौ दस बजे के बाद की घटना का वर्णन है। अब क्या होता है देखें, नैरेटर क्या बताता है। We had survive for fifteen hour since the wave hit, but wave walker won't hold together long enough for us to reach Australia. पंद्रह घंटे तो हमने निकाल दिए थे, लेकिन हमको मालूम था कि वेव वॉकर जो है, जो जहाज है, अब वो अब वो जुड़ा नहीं रहेगा। It will not hold together long for long, मतलब अब उसका ढांचा कमजोर हो गया, कभी भी चरमरा जाएगा। और ये हम समझ गए थे कि ऑस्ट्रेलिया पहुंचने के पहले भी टूट सकता है, और बॉडी इतनी कमज़ोर हो गई थी कि पूरी शंका थी कि हम ऑस्ट्रेलिया पहुंच पाएंगे कि नहीं, ये जहाज़ हमें ऑस्ट्रेलिया तक ले जाएगा, ले जा पाएगा, इस पर शंका थी। So we had survive for 15 hours since the wave hit, but wave water would not hold us together long enough for us to reach Australia. पंद्रह घंटे तो इस जहाज़ ने निकाल लिए, लेकिन आगे ऑस्ट्रेलिया पहुंचने तक ये जहाज़ टिक पाएगा उम्मीद नहीं थी, शंका नहीं थी। ये जहाज़ हमें ऑस्ट्रेलिया तक पहुंचा पाएगा, इसमें डाउट था। I checked our charts and calculated that there were two small islands. अब जब मैंने देखा कि जहाज़ ये पहुंचा नहीं पाया, इसकी, इसका शरीर जर्जर हो गया है, जहाज़ चरमरा रहा है, कभी भी वो ढह जाएगा, मैंने चार्ट्स वगैरह को देखा और जिसमें पूरा नक्शा रहता है, मैप रहता है, जहाजी रूट, समुद्री रूट के नक्शे वगैरह रहते हैं, तो उसमें देखा कि पास में कहीं पर दो आइलैंड हैं। आइलैंड यानी द्वीप, द्वीप यानी ऐसी भूमि जो चारों तरफ पानी से घिरी हो, एक द्वीप है। I checked out the chart and calculated that there were two small islands a few hundred kilometers east. Cape Town से हम ईस्ट चले थे, साढ़े तीन हजार किलोमीटर आगे पहुंचे थे और दो तारीख की शाम को एक घटना होती है। पंद्रह घंटे और हो गए, हम कुछ और हंड्रेड किलोमीटर आगे बढ़ गए और ईस्ट की ओर अब हम चले जा रहे हैं। और दिन के दस बजे जब मुझे लगता है कि ये जहाज़ अब संभल नहीं पाएगा, जहाज़ अब हमें ऑस्ट्रेलिया नहीं पहुंचा पाएगा, तो मैं नक्शों को देखता हूं, चार्ट को देखता हूं और कैलकुलेट करता हूं कि आसपास कहीं पर दो आइलैंड हैं।
जो वो भी आसपास से मतलब कुछ सौ किलोमीटर आगे, few hundred kilometre, not one और two kilometre, few hundred kilometre east में है, यानी और उस तरफ। ऑस्ट्रेलिया भी ईस्ट में था, तो यानी ऑस्ट्रेलिया के रास्ते में ही उससे पहले, काफ़ी पहले दो द्वीप हैं, ऐसा मेरे को नक्शे के कैलकुलेशन से लगा। One of them known as Isles Amsterdam. देखिए नक्शे में कहाँ है ये Isles Amsterdam. Here is the map, you see Isles, island को शॉर्ट में बोले आइल्स, और एम्स्टर्डम तो वैसे एक बहुत प्रसिद्ध शहर का नाम है हॉलैंड के। एम्स्टर्डम हॉलैंड के एक बहुत प्रसिद्ध शहर का नाम है, लेकिन यहाँ पर एक द्वीप का भी नाम है Isles Amsterdam. I checked and calculated that there were two small islands a few hundred kilometers to the east, यानी on way to Australia. One of them, Isles Amsterdam, was a French scientific base. उसमें से जो एक आइल एम्स्टर्डम था जो मेरे नक्शे में दिख रहा था, वो फ्रेंच लोगों का एक बेस था जहाँ पे वैज्ञानिक काम करने के लिए उसका उपयोग करते थे। वैज्ञानिक काम करने के लिए उस द्वीप का उपयोग करते थे कौन? फ्रेंच लोग। Our only hope was to reach these pin pricks. Pin pricks, हमारी केवल एक ही उम्मीद अब थी कि किसी तरह यहाँ पहुँच जाएँ। और पिन प्रिक्स का मतलब क्या होता? और फिर क्या बोलता है? Pin pricks in the vast ocean. एक पिन, पिन को प्रिक करते हैं, प्रिक करना मतलब गड़ाना, पिन को गड़ाना मतलब कितना बारीक होगा। तो ये जो द्वीप भी है इतने बड़े महासागर में, सदर्न इंडियन ओशन जैसे महासागर में उनकी लहरों के बीच ये जो द्वीप हैं ये भी एक पिन की तरह है, बहुत छोटे। क्योंकि महासागर इतना बड़ा है तो उसकी तुलना में pin pricks in the vast ocean, vast मतलब विशाल, वास्ट माने विशाल, इस विशाल समुद्र में ये पिन प्रिक्स की तरह थे, पिन प्रिक्स की तरह थे, बहुत छोटे पिनों की तरह थे। और हम केवल यही प्रार्थना कर रहे थे, यही उम्मीद कर रहे थे, our only hope was to reach these pin pricks in the vast ocean, but unless the wind and sea abated, but unless, unless मतलब जब तक, अबेट होना मतलब कम होना, जब तक विंड की स्पीड कम नहीं हो जाएगी और समुद्र की लहरें तरंगें कम नहीं हो जाएंगी, we could hoist sail, our chances would be slim indeed. है ना, लेखक कह रहा, नैरेटर कह रहा है, unless the wind and sea abated so we could hoist sail, our chances would be slim. Slim chance होना, स्लिम माने पतला, स्लिम वेस्ट पतली कमर, स्लिम होप कम उम्मीद, उम्मीद बहुत कम है, पतली उम्मीद है मतलब बहुत कम उम्मीद है, स्लिम होप। स्लिम चांस मतलब बहुत कम चांस है। India has a very slim chance of winning gold in hockey, right. So slim माने कम चांस। तो नैरेटर कह रहा है कि यदि हवा कम नहीं होगी, समुद्र का बहाव कम नहीं होगा, समुद्र की लहरें कम नहीं होंगी और इतनी कम ना हो जाएँ कि हम अपना मास्ट उठा सकें। We could hoist माने लहराना, सेल माने पाल मैंने बताया, सेल माने मास्ट का पूरा जो पूरा हिस्सा रहता है जिससे नाव को दिशा दी जाती है। तो जब तक वो दिशा नियंत्रक पाल को हम खड़ा नहीं कर पाएँगे तब तक ये उम्मीद करना कि हम पहुँच जाएँ गलत होगा। और दिशा नियंत्रक पाल को हम कब खड़ा कर सकते हैं? जब हवाओं की रफ्तार कम हो जाए, तूफान की गति कम हो जाए, तभी हो पाएगा। और टू हॉइस्ट माने लहराना, फहराना। To hoist the flag, we hoist flag, our national flag on fifteenth August every year. Our Prime Minister hoist our national flag on 15th August from the Red Fort. 15 अगस्त को लाल किले में झंडा फहराते हैं हमारे प्रधानमंत्री। सो टू हॉइस्ट मतलब फहराना, लहराना। तो हमारे लिए इसको पाल को खड़ा करना जरूरी था, लेकिन वो तभी संभव था जब आंधी तूफान कम हो जाए, अबेट हो जाए। अबेट होना यानी कम होना। Our chances would be slim, अन्यथा हमारे पहुँचने की संभावना बहुत कम रहेगी। कहाँ पहुँचने की संभावना? आइल्स, एम्स्टर्डम। ऑस्ट्रेलिया तो बहुत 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 दूर था, वहाँ तक तो हमारा जहाज जा ही नहीं सकता था, वो तो जीर्ण शीर्ण हो चुका था, लहरों थपेड़ों से टूट चुका था, तो ऑस्ट्रेलिया तक जाना संभव नहीं था, पर आसपास जो आइलैंड था वहाँ तक जाने की उम्मीद थी, बशर्ते हमारा पाल खड़ा हो जाए। और पाल कब खड़ा होगा? जब हवा कम हो जाए, तूफान कम हो जाए। The great wave had put our auxiliary engine out of action. जो बहुत तेज रफ्तार से जो हवा चल रही थी, ग्रेट वेव जो तरंगें आ रही थी, उसने हमारा जो ऑक्सिलरी इंजन था, ऑक्सिलरी मतलब क्या होता है? सपोर्टिंग इंजन। एक मुख्य इंजन होता है और उसको एक सपोर्ट करने के लिए एक इंजन और रहता है, जो कि मुख्य इंजन के खराब होने पर, मुख्य इंजन में कुछ समस्या आने पर ऑक्सिलरी इंजन की मदद ली जाती है। हवाई जहाज में भी ऐसी ऑक्सिलरी इंजन होता है, जिसे हम कह सकते हैं स्टैंड बाय इंजन। तो इसमें भी स्टैंड बाय इंजन था। दुर्भाग्य से वेवों की थपेड़ों में हमारा ऑक्सिलरी इंजन भी खराब हो चुका था।
तीन पंप तो खराब हो ही गए थे, ये ऑक्सिलरी इंजन भी खराब हो चुका था। तो समस्याएँ मुँह बाएँ खड़ी थी और बढ़ती ही जा रही थी। चिंता लगातार हो रही थी कि अब क्या होगा। और 10, 11, 12 बज चुका था दिन का। इससे पहले कि शाम हो, कुछ रास्ता निकले, कुछ जाने कि कैसे हम आइलैंड पहुँच पाएँगे, पहुँच पाएँगे कि भी नहीं। ऐसा सोचते सोचते, खतरों को झेलते झेलते अब 4 जनवरी आ गया था। दो तारीख की शाम की घटना दुर्घटना के रूप में बदलती जा रही थी, बढ़ती जा रही थी समस्याएँ। और यहाँ अब 4 तारीख आ गई, 4 जनवरी, यानी 36 घंटे हो चुके थे। On January fourth, after 36 hours of continuous pumping, क्या कर रहे थे हम लोग इस दौरान? पंपिंग ही तो कर रहे थे, स्टीयरिंग ही कर रहे थे। तो continuous pumping and steering, we reach the last few centimetres of water. Last few centimetre, few माने कुछ, अब कुछ सेंटीमीटर ही बचा था पानी। किसमें? अभी किनारे नहीं पहुँचे हैं। 36 घंटे लगातार पंपिंग करते करते, वो भी बाद में एक ही पंप बचा था। अब हमारी जहाज में पानी बहुत कम हो गया था, यानी डूबने की संभावना पानी के वजन से अब कम हो गई थी। लेकिन जहाज टूटा था, वो खतरा तो बना ही हुआ था। जहाज ऑस्ट्रेलिया नहीं पहुँच सकता था, वो खतरा तो बना ही हुआ था। पानी कम कर दिया हमने पंपिंग के साथ, 36 घंटे पानी। We reach the last few centimetres of water. Now we had only to keep the pace with the water still coming in. अब हमें ये सुनिश्चित करना था कि हमारी पंपिंग ऐसी हो कि जितना पानी आ रहा है वो बाहर निकाल निकल जाए, यानी पानी के अंदर आना की मात्रा और पानी के बाहर फेंकने की मात्रा बराबर रहे कम से कम। पंपिंग ऐसी हो, यानी पंपिंग पे काफी कुछ निर्भर था। Now we had only to keep pace with the water still coming in. Pace यानी रफ्तार। तुम्हारे खाने का पेस बहुत तेज है यार। पेस यानी रफ्तार, वो पेस बॉलर है, क्रिकेट में होता है ना पेस बॉलर, पेस यानी स्पीड, रफ्तार। सो उसकी स्पीड ऐसी रहे कि जितना पानी आ रहा हो पंप उतना ही पानी बाहर फेंक दे। We could not set any sail on the main mast. We could not set any sail on the main mast. Sail माने पाल, मास्ट यानी मस्तूल। अब हम दूसरा कोई सा उसमें पाल नहीं लगा पाए। Pressure on the rigging would simply pull the damaged section of the hull apart. खतरे ही खतरे थे अभी। एक तो हम हमारे पास पाल शायद नहीं था जिससे कि हम उसे नया पाल लगा सकें मास्ट में, मस्तूल में, जो बहुत ज़रूरी था, लेकिन कर नहीं पा रहे थे। उसके साथ ही दूसरी समस्या ये भी थी कि जो रिगिंग था वो pressure on the rigging would simply pull the damage section of the hull apart. ऐसा लग रहा था कि अब वो किसी भी समय जो जहाज का जो हिस्सा टूट गया है उसको पुल अपार्ट कर देगा। पुल अपार्ट मतलब अलग अलग खींच देगा। पुल करना मतलब आप जानते ही हैं खींचना। तो जहाज के दोनों तरफ के हिस्सों को जो अलग अलग खींच रहा था, मतलब किसी भी समय जहाज टूट सकता था। और क्यों? प्रेशर के कारण। किस चीज का प्रेशर? पानी की तरंगों का, लहरों का, तीव्र हवाओं का। Pressure on the rigging would simply pull the damaged section of the hull apart. So we'd hoist the storm jib and headed for where I thought. तो हमने क्या किया, इस डर से कि ये कहीं ऐसा ना हो जाए, we hoisted the small jib, storm jib. हमने छोटा वाला जिब जो होता है, स्टॉर्म जिब जिसे बोलते हैं, उसे हमने लगा लिया, उसे हॉइस्ट कर दिया। And headed for, to head for मतलब की ओर निकल पड़ना, की ओर निकल पड़ना। And headed for where I thought the two islands were. वो मास्ट तो हम नहीं लगा पाए बड़ा वाला जिसमें बड़ा पाल लगता है, लेकिन छोटा वाला हमने लगा लिया क्योंकि उससे कम से कम हमको जहाज को थोड़ा दिशा तो देना था ना। छोटे मास्ट से भी दिशा दी जाती है, उसमें ज़्यादा मेहनत लगती है, लेकिन कम से कम ये हमने लगा लिया। We could hoist the small one and moved towards the island. मेरे कैलकुलेशन के अनुसार जिस दिशा में वो द्वीप था हम उस दिशा की ओर चल पड़े। हमने जहाज को उधर मोड़ दिया। And headed for where I thought the two islands were. Mary found some corned beef and cracker biscuits. अब देखिए 36 घंटे हो चुके, खाने पीने की कोई चर्चा नहीं, यानी खाना पीना हुआ नहीं। बच्चे भी भूखे होंगे, वो दोनों पंप मैन भी भूखे होंगे और लगातार मशीन चलाते चलाते कितने पस्त हो गए होंगे। और यहाँ नैरेटर स्वयं की जिसकी पसली टूटी थी, दांत टूटा था, मुंह से खून निकला था, वो भी कितना भूखा होगा। इस दौरान मैरी को फॉर्चुनेटली क्या मिल गया? कॉर्न बीफ, मांसाहारी भोजन उसे मिल गया और क्रैकर बिस्किट्स मिल गए। And we ate our first meal in always two days. और इस प्रकार एट, ईट से बना है, ईट एट ईटन, एट माने खाया, मील यानी भोजन। आप दिन में कितना मील लेते हो? दो मील, एक दोपहर का और एक रात का। मील यानी भोजन, M E A L meal.
और हिंदी में जो मील है वो मील का पत्थर, उसको अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? Mile, M I L E, mile. तो यहाँ मील है। इस प्रकार मैरी ने जब वो कॉर्न बीफ लाया और क्रैकर बिस्किट लाए, हम लोगों के साथ शेयर किया। दो दिन बाद हम लोग कुछ खाए और हमारा पेट में कुछ गया। We ate our first meal in almost two days. अड़तालीस घंटे लगभग हो चुके थे। और सोचिए, इस पूरे अड़तालीस घंटे में बच्चों ने भी कुछ नहीं कहा, भूख के नाम से कुछ नहीं कहा। But our respite was short lived. Respite यानी आराम, R E S P I T E, respite यानी आराम। शॉर्ट लिव्ड माने क्षणिक, शॉर्ट लिव्ड यानी शॉर्ट लिव्ड कम समय के लिए रहा, लिव माने रहना, जीना। तो जो हमारा आराम था वो कुछ ही क्षणिक के लिए रहा, क्षणिक रहा। Our respite was short lived at 4 P M, चार तारीख की शाम के चार बजे, देखिए बारह बजे के आसपास थोड़ी सी राहत मिली और दो दो घंटे के गैप में थोड़ा सा आराम हुआ, पंप को भी आराम दिया। और फिर दो तीन बजे मैरी को बिस्किट और कॉर्न बीफ मिला। हम लोग कुछ खाए ही थे, थोड़ा सा राहत लिए ही थे, ये आराम क्षणिक साबित हुआ। चार बजे क्या हो गया? Black cloud building again behind us, हमारे पीछे फिर काले बादल छाने लगे। और कब छाए थे काले बादल? दो तारीख की सुबह जो दृश्य दिखा था, एक तारीख की शाम को जब निकले थे, ये काले बादल फिर छाने लगे। Black clouds, black clouds began building up again behind us, हमारे पीछे अब काले बादल आने लगे। And within the within an hour the wind was back to 40 knots. और एक घंटे के अंदर जो हवा का झपार था, हवा का झोंका था, उसकी स्पीड भी तीव्र से तीव्रतर हुई, तीव्रतर से तीव्रतम हुई, और अब कितनी हो गई थी? 40 नॉट्स पर माइल, मैंने पर आवर। मैंने आपको बताया था शुरू में कि नॉट जो होता है, के एन ओ टी, नॉट होता है समुद्र की दूरी को नापने के लिए जो, अ, यूनिट का उपयोग होता है। जैसे ज़मीन में दूरी नापने के लिए किलोमीटर, मील, मीटर, तो ऐसे समुद्र की दूरी को किसमें नापते हैं? नॉट को। और एक नॉट जो है वो लगभग दो किलोमीटर के बराबर होता है, एक नॉट. स्पेलिंग क्या है? के एन ओ टी। तो नॉट यानी समुद्री दूरी नापने का यूनिट।
और नॉट का अर्थ एक और है, उसकी भी spelling K N O T, knot माने गठान, उसका भी स्पेलिंग के एन ओ टी ही है। इस प्रकार नॉट के दो अर्थ हैं। तो हम जिस नॉट की चर्चा कर रहे हैं वो समुद्री नॉट की चर्चा कर रहे हैं। जहाज की जो जो दूरी थी, जो स्पीड, समुद्र में जहाज के चलने की स्पीड को नॉट में नापा तो 40 नॉट्स पर आवर की स्पीड से हवा चल रही थी। बहुत तेज हो गई थी हवा शाम चार बजे होते होते। कल ही तो शाम को पाँच एक बजे तूफान और सब शुरू हुआ था नाटक, ये ड्रामा, और आज फिर 24 घंटे हुए नहीं, फिर सिर पर वो इतनी ही बड़ी समस्या मुंह बाए खड़ी दिखाई देने लगी। Our respite was short-lived. At 4 p.m., black cloud began building up behind us. Within the an hour, the wind was back to 40 knots and the seas were getting higher. और समुद्र की लहरें अब फिर ऊंची और ऊंची होने लगी। यानी मुझे वो पुरानी घटना, पुराना पिछले दिन का जो दृश्य था वो याद आने लगा। The weather continued to deteriorate. To deteriorate माने गिरावट आना। टू डिटेरियोरेट माने गिरावट आना। Your health is deteriorating. आपका स्वास्थ्य में गिरावट आ रही है। Your performance is deteriorating. आपका जो परफॉर्मेंस है, आपके जो नंबर हैं वो गिरावट आ रही है। Your marks are not satisfactory. Your rank is falling and your performance is deteriorating. आपका जो परफॉर्मेंस है वो नीचे उतर रहा है, कम होता जा रहा है, गिरता जा रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा था? वेदर कंटिन्यू टू डिटेरियोरेट। अब वेदर गॉड जो है, मौसम है, वो भी अब बद से बदतर होने लगा। हवा तो चलने ही लगी 40 नॉट पर, अंधकार अलग हो गया अचानक, काले बादल फिर छा गए, ब्लैक क्लाउड छा गए, हवा की तेज रफ्तार आ गई और समुद्र की लहरें भी अब अपना जलवा दिखाने लगी। एंड कंटिन्यू टू डिटेरियोरेट। इस लगातार गिरावट ने हमारी चिंता बढ़ा दी और पूरी रात जो है वो स्थितियां खराब होती गईं। The weather continued to deteriorate throughout the night and by dawn on January 5 our situation was again desperate. Dawn माने मैंने आपको बताया था, डॉन यानी सूर्योदय। पांच तारीख की सुबह आते आते स्थिति और खराब हो गई। It became desperate, और बुरी हो गई। The weather continued to deteriorate, deteriorate माने गिरावट आना। थ्रू आउट द नाइट, रात भर स्थिति गिरती हो गई, रात भर में स्थितियां स्थितियां और बुरी होती गईं। And by dawn, by dawn सुबह आते आते, जनवरी पाँच की सुबह आते आते our situation situation माने स्थिति। लोकेशन नहीं सिचुएशन का अर्थ लोकेशन भी होता है, लेकिन यहाँ पर सिचुएशन का अर्थ है स्थिति। The situation health situation of that person is bad उसके स्वास्थ्य की स्थिति खराब है। तो सिचुएशन यानी स्थिति। Our situation was again desperate desperate होना मतलब बहुत आ, बहुत बुरा हो जाना।